आज आ सजनी राज कुमार तो हम भी गोरी अदिलीप कुमार है साथी हरा करके छोड़ूगा यह मेरा दावा है मुझे आमने सामने डिवेट पर पोईटा दीजिए जो जड़ा भी गलती होगा मेरा नहीं छोड़ दूगा इस वक्त बिधान सभा रश्रा अंतरगत उपस्ती थे यह लोग सभा घोसी का चितर है तमाम पार्टिया चुनावी अखाड़े में जो राजमाइस कर रहे हैं सामने कुछ लोग है आये बात करते हैं और इनसे यही खास जनकारी आउगेत करते हैं मेरा परिचे मोती चंद्राजवर्फ निवास अस्तान चितावनी रस्राबलिया कानिवासी हूं मैं स्वल्देव स्वाविमान पार्टी में प्रदेश उपा धक्ष के परत पे कारे करता हूं चुनाव आ गया है सब पार्टिया इंडिया आमने शामने जो है चुनावी अखाडे में उतरी है उतरी है तो अपना अपना दल है अपना अपना दोलग बजाएंगे हम लोग तो स्वल्देव स्वाविमान पार्टी के हैं और सपा से द्लेंसमों का है सपा से तालमेल है चुनावी मैदान में उतर गये हैं आप लोगे पार्टी से उमिद्वार वही देंगे कि हमारा उमिद्वार लड़ाई लड़े और चुनाव जीत करके पार्लियामेंट के सदन में जाए रही बात ओम्परकास राजबर के लड़के अर्विंद का तो अर्विंद चुनाव क्या जिते हैंगे स्वेंग जब उस चुनाव बाप बेटा लड़ते हैं तो जनता भी जान चुकी है कि अधिमी धोका देने का काम करता है समाज को अपना पेट भरने का काम करता है अभी जो है कि अपने बाप बेटा ही चुनाव लड़ रहे हैं क्यों बनाए है उनसे जारा पूछिएगा क्यो हमारे राज्टी अद्र्विंद paradise दर्फिर को बनाना चाहते है अपने दल में यहाना चाहते थे लेकिन हमारा नियता लालशी नहीं है गरीबो का हमदर्द है हमोने इता हम दर्द है अधिक अब सब्सक्राइब मोंका हां पर ने काम किया था साथी 2003 जुलाई दीन अतवार को हमने लाने का काम किया था 2003 में आये वो भारती समाज पार्टी बनाये थे मैं सुवल्देव राजबर संगठन बनाया था और चलाने का काम करता था जब वह आये स्लोगन बोला उन्होंने सुरु कर दिया मायवति जी की सरकार थी 2003 यहां के स्वर्गी घुरादाम जी बिधायक रहा करते थे सिती के उन्होंने आये तो पार्टी पर भूलाशना लगाना सुरु कर दिया कि कुड़-कुड़ करती है बटोली में और अंडा देती है चंटोली सथी एक चीजा आपको मैं बता देना चाहता हूं हमने माइक संचालन कर रहा था माइक को हमने चिल लिया कहा कि आप किसी पार्टी के टीका टपड़ी करने के लिए आपको मैंने नहीं बुलाया है मैं संगठन के काम चलाता हूं सारे दल के सारे दल के कारिकारता नेता जो है वो मेरे राजवर संगठन में चल रहे हैं अन्यता आईशा भासर देने का काम न करें क्या लग रहा है अब यह कहा जा रहा है कि एंडिये के साथ गड़ बंदन में राजवर को कोई टक कर देने वाला भी नहीं है अईशा है स्रीमान मैंने कहन दिया कि अपनी जमानत जिस दिन बचा ले वही बहुत बड़ी उनके लिए उपलब्दी होगी अज सुभासपा के राष्टी अध्यक्स को उपलब्दी मिलेगी उनको तो भाई बनारा जाना है मैं तो चैलेंज से कहता हूं कि योंपरकास बलिय चैलेंगे वतले होगी है जंटा को भी टोर करकर दफली बजा बजा करके पैसा सुनने का काम कया क्या है कि जो जमीन है वह strengthen बता दे कि कि सके नाम सहे अगर कारियाले होता है तो पार्टी के नाम से उनकी जमीन है वो किसके नाम से उनके नाम से है कि उनके पिता के नाम से है कि उनके मा के नाम से है उनके पत्नी के नाम तारा मनी के नाम से वह जमीन है यह आप जान लीजिए और एक चीज और मैं आपको बता दूँ बहुत अच रभान किया जाएगा आपके बीश में अमपर कास राजवर क्या करने का क्याम करता हैं यह लड़ा सकता है कत्तर ही कडाप नहीं करेगा वह अब्यकती तेज राजवर को आगे बहुते काम नहीं करता है अपना ही धफली बजाने का काम करता है, यह मेरा दावा है, नहीं तो उनको मुझे आमने सामने डिवेट पोईटा दीजिए, जो जड़ा भी गलती होगा, मैं राहिनी छोड़ दूगा अच्छा, पुरा चैलेंज आप ठोकते हैं, शत्ति बात में, कहने में देरी क्या है, उनसे पुछिएगा कि मोती मंदल मिले थे, छितावनी के उनको भुला करके फत्ते पूर कटावना से, साइन लोग कहते हैं कि बनार्ज के कोई नहीं जानता है, उनका इतिहास मैं जानता ह उनका गाँ है फत्ते पूर कटावना, फूल पूर ताचील, फूर पूर बलाक, पिंडरा बलाक, फूल पूर ताचील, बनार्जीला वही को रहने वाले हैं, जोनपूर के बाडर के, उनको पूरा कटावना, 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 काटा ही काटा था, और आप ल इसको आप लड़ाने काम किया है धनुगाई में टिकट बेचने काम उन्होंने किया है सती करेकरता ने ता अपने दल पाटी को लड़ाने काम उन्होंने कट्टाइक कडाप नहीं हुआ जिस विवाकी से आप लोग सामना के लिए त्यार हैं कह रहें कि उन्होंने पता चल जाएगा जो छोटी-छोटी पाटिया बना के गड़बंदन में जा रहा है यह रसमलाई खाने के लिए जा रहे हुआ हुआ है एक चीज मैं आपको बता दू यह बात को हते थे घोसी में सुदाकर सिंग को हम लोग चुनाव लड़ाये थे अपने दल पाटी से अना सुदाकर सिंग को हम लोगोंने चुनाव लड़ाया था और सुदाकर सिंग को अच्छी वोटों से जीत दिया करके उनको दिखा दिया और घोसी के चुनाव में भी आजा सजनी राजकुमार तो हम भी गोरिया दिलिप कुमार है साती हरा करकर चोड़ूगा यह मेरा दावा है एक डम जनता जान चुकी है उनके धुर्मुन राजनीतों को उमपरकास राजबर जानते हैं क्या है नहीं जानते हैं तो आज बता देता हूँ वो समील बाजा है समील बाजा का नाम सुने है नहीं सुने है शामील बाजा का मतलब यह समील बाजा होता है यह कराजा ने दरबार लगाया कहा कि जो अच्छा बाजा बजाएगा उसको इनाम दिया जाएगा वो भी अपना सब दर्मार लगा है कोई बासुरी बजाता था कोई तुरूमपीट बजाता था कोई किलाट बजाता था कोई हर्मोनिया बजाता था कोई धोलक बजाता था एक बासुरी बजाते हुए बंदा आया और बासुरी अच्छी लगती है सारे लोग जानते है अकेले मैं बता दूँ जनता भाजपा शेर उठी हूई है प्रकास की जूठी वादों को जान भी गई है अब तो साफ रास्ता है सुल्देश अभीमान पार्टी और सपा के लोग के साथ हमारा ताल में लाए चुना हम दोनों जीतेंगे मुहमदव हमारे साथ है यादों मेरे साथ है जितने गरीब जातिया है कुछ कुछ उनको ओट मि मैं मानता हूं लेकिन चुना नहीं जीतेंगे छेत्रों में जा रहे हैं कि जहां भी जाए सुभासपा के सभी करकाता ही नजर आ रहा है कोई खाड़ा चुनाव मैदान में हाई नहीं है लड़े नहीं है पुछ दिन पहले कि देखो भाई पूजर गामचा मत लगाओ 25 रु मैं जानता हूं कई नहीं में कुछ और खुलासा होगा करने में लागा स्राशazar को लेका जिससे आप ल रही पैले तालूक रखते फे इस पार्टी से आप लोगी कभी आधर का नहीं करेंगे तो दो बदाइए तो होगी जब घर में अगर मुखिया है जया भाए यह तो यह तो लाजिम सी बात है यह कौन सी बुरी बात है तमाम लोग है और थोड़ा सा हिलों से भी हमस्ताइए प्लइक जाएंगे क्या चुनावी महाल है ये सदूतका हैं जिनावी जिनिया महल को है जिनावी महल के लिदावेश इंडिया इंडिया 여ं